पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव की। पश्चिम बंगाल की तैंतालीस सीटों पर छठे दौर का आज मतदान हो रहा है। इस दौर में बीजेपी के दिग्गज नेता मुकुल रॉय समेत 306 उम्मीदवारों की परीक्षा है। सुरक्षा के इंतजाम भी कड़े किए गए हैं। केंद्रीय सुरक्षा बलों की एक हजार इकहत्तर कंपनियां तैनात की गई हैं। इस फेज में सबकी नजर मतुआ समुदाय पर है, जो नॉर्थ 24 परगना की सत्रह और नदिया की नौ सीटों पर खेल बनाने और बिगाड़ने का मादा रखते हैं। इस दौरान बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मुकुल रॉय ने नॉर्थ 24 परगना जिले के कांचरापाड़ा में बूथ नंबर 141 पर मतदान किया। राज्य बीजेपी के उपाध्यक्ष और सांसद अर्जुन सिंह ने नॉर्थ 24 परगना के जगतदल के बूथ नंबर 144 पर मतदान किया। उनके साथ भाटपारा के बीजेपी प्रत्याशी पवन सिंह भी मौजूद रहे। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव का छठे चरण के तहत आज मतदान हो रहा है। तैंतालीस सीटों पर मतदान की प्रक्रिया लगातार जारी है। सुबह सात बजे से मतदान केंद्रों के बाहर मतदाताओं की कतारें देखने को मिल रही है, तो वहीं कोरोना संक्रमण के चलते कोविड प्रोटोकॉल की पालना करवाई जा रही है। मास्क लगाने के बाद ही मतदान केंद्रों में मतदाताओं को प्रवेश दिया जा रहा है। तो वहीं लगातार पिछले कई चरणों में हिंसा की घटनाएं बंगाल में देखने को मिली है, जिसके चलते सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद की गई है। कड़ी सुरक्षा के बीच छठे चरण का मतदान आज लगातार जारी है। मुकुल रॉय समेत 306 प्रत्याशियों की किस्मत आज ईवीएम में कैद होगी। आपको बता दें कि छठे दौर में तैंतालीस सीटों पर पश्चिम बंगाल में मतदान हो रहा है। केंद्रीय सुरक्षा बलों की एक हजार इकहत्तर कंपनियां शांतिपूर्ण मतदान संपन्न कराने के लिए तैनात की गई है। बंगाल की तैंतालीस सीटों पर 306 उम्मीदवारों की आज परीक्षा होनी है। 306 प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला आज ईवीएम में कैद हो जाएगा।
पश्चिम बंगाल में लगातार छठे चरण के लिए मतदान जारी है। इस वक्त मेरे साथ फोन लाइन पर कोलकाता से जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता पवन शर्मा। पवन, लगातार छठे चरण के तहत मतदान हो रहा है, किस प्रकार की खबरें बंगाल से?
जी, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में छठे चरण के लिए आज तैंतालीस विधानसभा क्षेत्रों में मतदान होने वाले हैं।
जी।
सीआरपीएफ की एक हजार इकहत्तर कंपनियां लगाई गई है।
जी।
इस दौरान बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष मुकुल रॉय ने नॉर्थ चौबीस परगना जिले के कांचरापाड़ा में बूथ नंबर एक सौ इकतालीस पर मतदान किया।
जी। जी बिल्कुल पवन, जिस प्रकार से पिछली बार पिछले जो चरण के चुनाव हुए थे उनमें हिंसा देखने को मिली थी, कहीं पर काफिलों पर हमला किया गया था तो कहीं पर फायरिंग जैसी घटनाएं भी सामने आई थी, तो इस प्रकार इस बार छठे चरण में पिछली घटनाओं से सबक लेते हुए किस प्रकार के इंतजाम किए गए हैं?
जी, पुलिस बल बढ़ाया गया है, सीआरपीएफ की टुकड़ी को बढ़ाया गया है, इसके बावजूद भी चिटपुट हिंसा तो हो ही रही है।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे संवाददाता पवन शर्मा, जिन्होंने बताया कि अतिरिक्त जाब्ता तैनात किया गया है, लगातार छठे चरण के लिए तैंतालीस सीटों पर मतदान हो रहा है।